Hello friends, I am Kirti Mutkure, welcome to my channel I love cooking. आज की हमारी रेसिपी है सेहत से भरपूर मीन सेहतमंद sarso ki sabzi. तो ये हम जो सब्जी बनाएंगे फ्रेंड्स, इसको हमने कट करके इसकी एक भुर्जी टाइप बनाएंगे। हमें भुजिया कहा जाता है इसे, sarso ki bhujia. तो उसके लिए हमें लगेगा ये सरसों मीन्स राई की भाजी, हमारे नागपुर में इसको राई भाजी कहा जाता है। उसके बाद में हमें लगेगा प्याज यानी कि अनियन, जो हमने एकदम रफली चॉप करके रखा हुआ है। टमाटो यानी कि टमाटर लगने वाला है, हमने 2 टमाटर लिए हैं। उसके बाद में हमें जिंजर यानी कि अदरक, जिसको ग्रेट करके रखा हुआ है, छोटा सा लिया है हमने। उसके बाद में ग्रीन पी यानी कि हरी मटर लेंगे हम। उसके बाद में लहसुन, हमने 10-12 कलियां लहसुन मीन्स गार्लिक के लिए है, जिसको हमने फाइनली चॉप करके रखा हुआ है। उसके बाद में ग्रीन चिलीज लिए हैं फ्रेंड्स, हमने 7 से 8 हरी मिर्च ली थी, उसको हमने इसी बारीक कट करके रखा है। उसके बाद में हमें रेड चिली पाउडर लगने वाला है, लाल मिर्च पाउडर। उसके बाद में हमें सॉल्ट यानी कि नमक लगने वाला है, सूखी हुई लाल मिर्च ड्राई चिली लगने वाली है। उसके बाद में टर्मरिक यानी कि हल्दी लगेंगी, कोरिएंडर पाउडर यानी कि धनिया पाउडर लगेगा और ये गरम मसाला है। सो फ्रेंड्स, इसे बनाना बहुत इजी है, बहुत टेस्टी भाजी है ये फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, इसे बनाने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक करके मेरी लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले अपने मोबाइल पे देखिए। सो फ्रेंड, मेरी easy to make and tasty to eat recipe को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, मैंने एक कढ़ाई में 1 बड़ा चम्मच ऑयल डाला है फ्रेंड्स, और ये गर्म हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे लहसुन। लहसुन के बाद में हम इसमें अदरक डाल देंगे, ग्रेटेड अदरक, साथ में सूखी लाल मिर्च। इन्हें हम अच्छे से गोल्डन होने देते हैं। हमारी लहसुन थोड़ी सी गोल्डन हो जाए। अब इसमें हम डाल देंगे प्याज और ये हरी मिर्च। हरी मिर्च और रेड चिली पाउडर हो गया फ्रेंड्स, और नमक, ये आप अपने घर में जिस तरह से खाते हो उसके हिसाब से ही आप डालिए। इसे मिक्स करते हैं और इसे हम सॉफ्ट होने देते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो हमारी प्याज और हरी मिर्च भी सॉफ्ट हो चुकी है। अब इसमें डालेंगे हम हरी मटर। इसे अच्छे से मिक्स करते हैं। मटर के साथ में अब इसमें हम डाल देंगे हमारे गरम मसाले, जैसे कि हल्दी डाल देंगे हम हाफ टी स्पून, गरम मसाला हम हाफ टी स्पून डालेंगे। हरी मिर्च और लाल मिर्च डालिए फ्रेंड्स, आप अपने मुताबिक ही डालिए लाल मिर्च पाउडर वगैरह। मैं इसमें हाफ टी स्पून के करीब रेड चिली पाउडर डाल रही हूँ और ये धनिया पाउडर ये 1 टीस्पून है। इसे मिक्स कर लेंगे। ये अच्छे से भून चुका है मसाला। अब इसमें डाल देते हैं हमारे टमाटर।
टमाटर के साथ में अभी इसे हम पकने देंगे, इसे थोड़ा सॉफ्ट होने देते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो हमारे टमाटर भी अच्छी तरह से गल चुके हैं। अब इसमें हम डालेंगे हमारी भाजी। ये सरसों की भाजी हम इसमें डाल देते हैं। गैस का पावर अब हम कर देंगे मीडियम। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। हमने थोड़ी सी भाजी डाल के इसे मिक्स किया क्या है, क्योंकि फ्रेंड्स नीचे में हमारे मसाले के साथ में हमारे टमाटर गल घुल चुके थे, तो इसे अभी हमें मिक्स करना जरूरी है, वरना मसाला हमारा नीचे से लटक सकता है। अब ये अच्छे से मिक्स हो गया है। हम बाकी की बची हुई भाजी भी अब इसमें हम डाल देंगे। अभी इसमें हमें नमक नहीं डालना है। हमारी भाजी जब हमारी पूरी यानी इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी कम हो जाएंगी फ्रेंड, तब हम इसमें नमक डालेंगे। अभी इसका गैस का पावर हमारा मीडियम है। अभी इसे हम ढक देते हैं और इसे थोड़ा सा हमें कम होने देना है, भाजी को थोड़ी सी यानी नीचे बैठने देना है। उसके बाद में हम नमक डालेंगे। अब हम हमारी सब्जी को चेक करते हैं। देखिए ये पूरी दब चुकी है फ्रेंड्स। अब इसे हम मिक्स करेंगे। इसको दबने के बाद में इसलिए नमक डाला जाता है क्योंकि फिर इसमें हमें अंदाज मिल जाता है कि हमें इसमें नमक कितना डालना है, उसके हिसाब से हम नमक डालेंगे। अब इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक डाल देते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। ये हरे मटर के साथ में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है फ्रेंड्स। इसे तुअल के दाने के साथ में ही बनाया जाता है, मूंग की दाल के साथ में बनता है, चने की दाल के साथ में ही बनती है, लेकिन ये मटर के साथ में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। अब इसे हम ढक देते हैं और इसे 10 मिनट तक हमें ऐसे अच्छे से पकने देना है। अब हमारी सब्जी को चेक करते हैं और फ्रेंड बीच बीच में आप सब्जी को चेक करते रहना। और कैसा है, कभी कभी बीच में सब्जी लटक सकती है तो इसे बीच में हमें चेक करते रहना है। अब ये हमारी भुर्जी बहुत अच्छे से तैयार है। हल्का सा पानी बच गया है फ्रेंड, तो अभी इसे हम खुला छोड़ देते हैं और इसे हमें 1 से 2 मिनट तक ऐसे ही भुनना है ताकि इसका पानी अच्छी तरह से सूख जाए। जैसे कि आप देख सकते हो हमारी अब सब्जी ने ऑयल छोड़ना शुरू कर दिया, इसका मतलब हमारा पानी पूरी तरह से सूख चुका है। ये अच्छे से सूख चुकी है हमारी भुजिया। अब इसे हम गैस का पावर बंद करेंगे और सर्विंग प्लेट में निकाल लेते हैं।
लीजिए फ्रेंड्स, तैयार हो गया हमारे सेहत से भरपूर sarso ki bhujia, मीन्स sarso ki sabzi. और फ्रेंड्स इसे हमने ग्रीन पीस यानी हरी मटर के साथ में बनाया, जबरदस्त टेस्ट आएगा फ्रेंड्स, आप इसे जरूर ट्राई करके देखना। और फ्रेंड्स अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो के नीचे की लाइक की बटन को क्लिक कीजिए, मेरी इस वीडियो रेसिपी को शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड्स आपको मेरी पिछली वीडियो कैसी लगी प्लीज़ मुझे सजेस्ट कीजिए और मेरे कमेंट बॉक्स में लिख के भेजिए। And once again please please give like and subscribe to my channel and thanks for watching my channel. Thank you so much.